नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, जय जिनेंद्र। स्वागत है इंडिया के number one study platform singhkori education पर। आज हम बहुत ही प्यारा टॉपिक पे बात करने वाले हैं, what is ecology. Ecology होती क्या है, काफी बच्चों की कॉन्फ्लिक्ट रहता है। बहुत बेसिक सा लेक्चर है। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और उन दोस्तों तक पहुंचाएं जिनको इसकी रियल में जरूरत है। ये बहुत बेसिक वीडियो है, देखिएगा, समझते हैं one by point wise point की क्या होता है इसके बारे में। देखिएगा भाई, ecology क्या होता है उससे पहले हम समझते हैं एक ऑर्गेनिज्म को। कि सर यहां पर मैंने बात की आपसे कि ecology के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे ऑर्गेनिज्म के बारे में। आप दिमाग में लेके आओ सर, ये जो ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म होगा, ऑर्गेनिज्म हमारे बीच में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को दिखते हैं, डेली बेसिस में दिखते हैं। एक ऑर्गेनिज्म है, वो एक छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, वो एक प्लांट भी हो सकता है, एक प्लांट भी हो सकता है, एक एनिमल भी हो सकता है और एक माइक्रोब भी हो सकता है, एक माइक्रोब भी हो सकता है, राइट। अब ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म किससे रिलेट करता है, किस पे डिपेंड होता है, एनवायरनमेंट पे सीधा डिपेंड होगा। अब देखते हैं भाई यहां पर, जैसे मैंने बात की किसकी, एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में आपको दो फैक्टर नजर आते हैं, एक बायोटिक फैक्टर, एक एबायोटिक फैक्टर। अब देखिएगा कि यहां पर मैं बात करूं आपसे, एनवायरनमेंट में दो फैक्टर हमने देखे। एक कौन कौन सा फैक्टर है, एक फैक्टर होता है बायोटिक फैक्टर और दूसरा फैक्टर आता है हमारे बीच में एबायोटिक फैक्टर। सेकंड वन होगा आपका एक एबायोटिक फैक्टर। अब देखिएगा जो बायोटिक फैक्टर है वो कौन कौन से होंगे। एक बायोटिक फैक्टर एक एनिमल भी हो सकता है, एक प्लांट भी हो सकता है, एक माइक्रोब भी हो सकता है। और आपका जो बायोटिक फैक्टर है वो ऑलरेडी इंटरडिपेंडेंट होता है किस पर, आपके एबायोटिक फैक्टर पर। कैसे, जैसे मान के चलो कि ये इंटरडिपेंडेंट कैसे है, ये दोनों आपस में इंटरडिपेंडेंट कैसे होंगे, क्योंकि आपको एनवायरनमेंट में यदि रहना है तो आपको एयर की जरूरत पड़ेगी, एयर भी चाहिए, टेम्परेचर भी चाहिए, सोइल भी चाहिए, वाटर भी चाहिए। एयर, टेम्परेचर, वाटर, सोइल, आपको ये चीजें आपकी क्या हो जाती है, ये नॉन लिविंग होती है लेकिन आपस में इंटरडिपेंडेंट होती है। देखिएगा अब यहां पर आपको लाइट भी चाहिए होगी, अब यहां पर देखो कि सर जो बायोटिक फैक्टर है वो लिविंग होता है और एबायोटिक फैक्टर कैसा होगा, नॉन लिविंग होता है। ये कैसा होगा सर, ये आपका नॉन लिविंग फैक्टर होगा। सर यहां तक तो हमको समझ में आया है कि सर यहां पर हमने एक छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, ऑर्गेनिज्म को लिया, वो एक प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी हो सकता है, माइक्रोब भी हो सकता है। अब यहां पर जो ऑर्गेनिज्म है वो इंटर रिलेशनशिप में होता है, किसके साथ, एक एनवायरमेंट के साथ। ये एनवायरमेंट के साथ में आपकी इंटर रिलेशन, इंटर रिलेशनशिप में होता है, क्योंकि जो एनवायरमेंट है उसके फैक्टर्स होते हैं बायोटिक और abiotic. Abiotic factor non living होता है, बायोटिक फैक्टर लिविंग होता है। जो बायोटिक फैक्टर है एनिमल हो सकता है, प्लांट हो सकता है, माइक्रोब हो सकते हैं। एबायोटिक फैक्टर में एयर हो सकती है, टेम्परेचर हो सकती है, सोइल हो सकती है, लाइट हो सकती है। दोनों चीज एक दूसरे पर डिपेंडेंट है, ये चीज आपको पता है बिल्कुल। अब देखिएगा कि यहां पर सबसे पहले जो ecology शब्द आया, ecology का मतलब क्या होता है, इसी को हम बोलते हैं, पूरे को इकोसिस्टम हम बोलते हैं। अब यहां पर ecology शब्द किससे मिलकर बना है, हमने देखा कि जो आपका इंटर रिलेशनशिप होती है एनवायरमेंट के बीच में, वो किसके बीच में होती है, आइकोज, यानी कि हम बात करें कि ecology, ecology इसमें आप बात करते हैं, ये दो शब्दों से मिलकर बना होता है मेनली। एक होता है आपका आइकोज और दूसरा होता है आपका लोजी। अब यहां पर देखते हैं, या मैं बात करूं इसको मैं सिंपल बोल सकता हूं लोगोज, ठीक है। अब देखिएगा कि सर यहां पर जो आइकोज है इसका मतलब होता है होम, या मैं बोल दूं कोई भी घर, हैबिटेट, हैबिटेट। और लोगोज मतलब क्या होगा, लोगोज मतलब आपके सामने होता है किसी भी चीज की स्टडी करना, हम किसी भी चीज का अध्ययन करते हैं, इसी को हम मिलाकर बोल देते हैं ecology शब्द बोल देते हैं। अब यहां पर मैं एक एग्जांपल लेके भी आपको बताता हूं कि ecology कैसे हमारे लिए रिलेट करता है, एक बायोटिक फैक्टर एबायोटिक पर कैसे इंटरडिपेंडेंट होता है, इंटर रिलेशनशिप कैसे पाई जाती है एक ऑर्गेनिज्म की एनवायरनमेंट पर। अब देखिएगा कि सर यहां पर हमने बात की, एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल में आप देखोगे कि सर यहां पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया फॉरेस्ट का। किसका मैं लेता हूं, एक फॉरेस्ट का एग्जाम्पल लेता हूं। फॉरेस्ट, ये आपका एक जंगल है, ये फॉरेस्ट है, ठीक है। फॉरेस्ट पूरा फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट के अंदर बायोटिक फैक्टर भी होंगे, एबायोटिक फैक्टर भी होंगे। यहां पर आपके बायोटिक फैक्टर भी होंगे और एबायोटिक फैक्टर भी होते हैं। अब देखिएगा कि सर यहां पर हमने देखा कि जो बायोटिक फैक्टर है, कौन-कौन से बायोटिक फैक्टर होंगे, प्लांट भी हो सकता है, एनिमल भी हो सकता है, माइक्रोब भी हो सकते हैं। और यहां पर एबायोटिक फैक्टर में आपका एयर भी हो सकती है सर, सोइल भी होगी, टेम्परेचर भी हो सकता है, लाइट भी हो सकती है, बहुत सारी चीज हैं। अब देखिएगा कि यहां पर ये इंटरडिपेंडेंट कैसे होते हैं। जैसे मान के चलो कि एक पूरा फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट में प्लांट, प्लांट से हमें क्या मिला, प्लांट से यहां पर जब देखेंगे हम इसको इंटर रिलेट करते हैं तो प्लांट ने क्या किया, प्लांट में खाना बनता है, भोजन बनता है, फूड बनता है, उसके लिए हमें क्या चाहिए, लाइट चाहिए होती है। अब खाना बन गया, अब खाने को कौन खाता है, एनिमल्स उसको यहां पर खा जाते हैं, एनिमल्स उसको यहां पर खा जाएंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे सर एनिमल्स खाने के लिए, खाने के बाद कहां जाते हैं भाई, एनिमल्स बहुत <clears throat> देर बाद ये मान के चलो कि सोइल में यहां पर जैसे जीवाश्म फोसिल की फॉर्म में आ जाते हैं, उसके लिए एक बेहतर टेम्परेचर की हमें जरूरत होती है। फॉसिल्स में आ गए, सोइल में आ गए, सोइल में आने के बाद सोइल में भेजता कौन है, सोइल में माइक्रोब्स भेजते हैं। माइक्रोब्स की सहायता के द्वारा, माइक्रोब्स की हेल्प के द्वारा ये सोइल में कन्वर्ट, सोइल में दबते हैं, नीचे फॉसिल्स में बदलते हैं। और साथ उसके बाद यहां पर क्या होगा, वह धीरे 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 सोइल से वापस कहां पर चले जाते हैं, वापस ये प्लांट्स में चले जाते हैं, प्लांट्स में चले जाते हैं, प्लांट्स के माध्यम से वापस ये प्रोसेस चलती जाती है। कहने का मतलब है जो हमने बात की ecology, ecology शब्द होता है एक इंटर रिलेशनशिप होती है एक ऑर्गेनिज्म की, जिसमें हम दो फैक्टर्स यहां पर देखते हैं, एक बायोटिक फैक्टर होता है, एक एबायोटिक फैक्टर होता है। तो बच्चों यहां पर हमने बात किया ecology के शब्द के बारे में कि एक ecology शब्द होता है जिसमें हैबिटेट और एक पूरी हैबिटेट की स्टडी यहां पर हम कर रहे हैं। तो ये जो छोटी सी वीडियो है इससे हमको यहाँ पर ये माइंडसेट मिलता है कि जो ecology होता है असल में हमारे लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट होता है, ये हम इंटररिलेट कर रहे थे। तो बच्चा आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको शेयर जरूर कीजिएगा और यहाँ पर इसको लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। नमस्कार, थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। जय हिंद दोस्तों, थैंक यू।